आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी यूज़ करते हैं google meet ऐप और यहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रही है कि जो google meet ऐप में आपका microphone होता है यानी कि mic होता है वो वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि आपको mic से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, तो आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर हम मीटिंग से बाहर आ जाते हैं। उसके बाद आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। यहाँ पर अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप मैनेजर का या फिर ऐप मैनेजमेंट का या फिर मैनेज ऐप्स का। तो आप देख लीजिए कि आपके फ़ोन में किस नाम से है। हर फ़ोन में अलग-अलग नाम से होता है, तो हमारे फ़ोन में मोर सेटिंग्स में है, इस पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ पर आपको मिल जाएगा ऐप मैनेजर अगर आपके पास कोई वीवो का फ़ोन है तो। ऐप मैनेजर पर क्लिक करिए। आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में सर्च कर सकते हैं। जो तीन नाम मैंने आपको बताए हैं उनमें से एक ना एक नाम से आपके फ़ोन में ज़रूर मिल जाएगा। यहाँ पर उसके बाद आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आ जाते हैं। आपको यहाँ पर नीचे आना है। आपको यहाँ पर नीचे आकर ढूंढना है google meet को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको इस तरह से मिलेगा मीट के नाम से। इस पर आप क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा फोर्स स्टॉप का। आपको फोर्स स्टॉप पर क्लिक करना है। नीचे ओके का ऑप्शन आएगा, ओके कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा परमिशन का। यहाँ पर आपको परमिशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक परमिशन मिलेगी microphone, ये आपकी बंद होगी तो इसे चालू ज़रूर कर लीजिए। इस तरह से microphone की परमिशन को ऑन कर दीजिए। उसके बाद आप बैक आ जाइए। यहाँ पर आप एक स्टेप और फॉलो कर सकते हैं। जो आपका ईयरफोन होता है या फिर हेडफोन होता है वो आप अपने फ़ोन से निकाल कर देख लीजिए, फिर चेक करिए कि आपका mic वर्क कर रहा है या फिर नहीं। हो सकता है जो आप ईयरफोन यूज़ करते हैं उसके mic में कुछ प्रॉब्लम हो, तो वो आप ज़रूर चेक कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।